मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Agricon कंपनी की Kala Kit बायोकेमिकल के बारे में। जी हां दोस्तों, ये फर्टिलाइजर फॉर्म में बायोकेमिकल है और इसके बारे में तमाम उपयोगिता बताएंगे कि कौन-कौन सी फसलों में आप इस बायोकेमिकल को उपयोग में ले सकते हैं, इसके टेक्निकल नाम की जानकारी देंगे और साथ ही साथ में इसके बारे में डोज भी बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको ये बायोकेमिकल उपयोग में लेना है, इसकी रचना और इसके स्वरूप के बारे में तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे और साथ ही में कोई भी दवाई या कोई भी बायोकेमिकल करते वक्त आपको किन-किन विशेष सावधानियों की जरूरत होती है उसके बारे में भी बताएंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा जानकारी के लिए अंत तक हमारे साथ में बने रहिए। आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं कि जो Kala Kit फर्टिलाइजर बायोकेमिकल है इसको आप किसी भी फसल में उपयोग में ले सकते हैं क्योंकि ये एक फर्टिलाइजर फॉर्म में बायोकेमिकल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट किसी भी फसल में नहीं है। तो आप हर मौसम की हर फसल, जैसे कि रबी की कोई फसल हो या खरीफ सीजन की कोई फसल हो, सब्जियां हो, फल हो, फूल के पौधे हो या फिर कोई बागवानी की ही फसल क्यों ना हो, आप सारी फसलों में इस बायोकेमिकल का उपयोग कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसके टेक्निकल नाम की तो दोस्तों जिंक सल्फेट, फेरस सल्फेट, मैगनीज सल्फेट, बोरेक्स, एनर्जी-1, माईक्रोसेल, वाईटल गौल्ड और बैक्टीरियासाइड इसके अंदर तमाम तरह के टेक्निकल मौजूद हैं और इसी वजह से ये बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली और बहुत अच्छे परिणाम आपको कम समय में देता है। और अगर हम बात करें इसके डोज की तो दोस्तों ये स्लाइड आपको गौर करके देखनी है क्योंकि ये एक उर्वरक के फॉर्म में है, मतलब एक दानेदार फॉर्म में है, मगर आप चाहे तो इसको पानी के साथ मिलाकर भी उपयोग में ले सकते हैं। तो आपको 7 से 8 ग्राम ये पंद्रह, पंद्रह लीटर का जो हमारा स्प्रे पंप होता है उसमें आपको छिड़काव करते वक्त लेना है। और वैसे आपको ज्यादातर जगह पर इसका अच्छा अगर परिणाम लेना हो तो आपको इसका 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसको फेंकना है। इसको पानी के साथ नहीं मिलाना है, इसको डायरेक्ट हाथ से फेंकना है 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से। और इस चीज को अगर आप दो बार दोहराते हैं, एक बार तो पौधा उगते समय और एक बार पौधों में फलियां या फल आते समय, तो आपको सबसे अच्छे बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। इसलिए आप इस डोज का विशेष ध्यान रखें। अब अगर हम बात करें इसकी महत्वपूर्ण बातें की तो दोस्तों इसमें तमाम तरह की विशेषताएं हैं, इसलिए एक-एक करके आप ध्यान से इनको समझते जाइए कि ये पौधे की क्षमता बढ़ाने में तो मदद करता ही है, मतलब पौधे में फुटान करता है, पौधे को हरा बना के रखता है।
और उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, जिससे पौधा निरोगी रहता है। दाने में वजन, दाने की चमक और दाने का रंग तीनों बहुत अच्छा निकल कर आता है, जिससे हमारी फसल जो अल्टीमेट प्रोडक्ट निकलता है, अल्टीमेट उत्पादन होता है, वो हमें बहुत अच्छे दाम पर बाजार में बिकता है। मिट्टी को लगातार जीवंत बनाए रखता है, मिट्टी को भुरभुरी और मुलायम और मिट्टी को हमेशा उपजाऊ बना के रखता है, जिससे कि हमारी जो पैदावार आती है वो हर बार दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती है। हर सीजन में पैदावार अच्छी होती है। जैसा कि आप रासायनिक फॉर्म में देखते होंगे कि हर बार पैदावार घटती है, इसमें उसका उल्टा है कि हर बार पैदावार बढ़ के आती है। मिट्टी की संरचना उर्वरकता बनाए रखने के साथ जमीन की नमी और पोरासिटी को लंबे समय तक बनाए रखता है। मिट्टी के पीएच को नियंत्रण करता है ताकि फसल के लिए पोषक तत्वों की उपलब्धता को बढ़ावा मिले। ये बहुत सही जानकारी है। मिट्टी के पीएच लेवल को ये बहुत अच्छा बना के रखता है और मिट्टी में लाभकारी सूक्ष्म जीवों की वृद्धि के लिए अनुकूल परिस्थितियों का निर्माण होता है। जितने भी जैव गतिविधि होती है उसको ये बढ़ाता है, जिससे कि केचुए, गंडाले आदि पैदा होती है, जो कि मित्र कीट होते हैं फसल के लिए, और वो उपजाऊ शक्ति, वो जो सॉइल की फर्टिलिटी है, सॉइल की जो आपकी जो मिट्टी है उसकी उर्वरकता है, उसकी जो भुरभुरापन है, मुलायमपन है, उसको बहुत ज्यादा अच्छा बनाते हैं, जिससे कि हमारी उपज बहुत अच्छी निकल के आती है। और इसकी तमाम महत्वपूर्ण बातों के बारे में बताएं तो फसल द्वारा आवश्यक सभी तत्वों को संतुलित पोषण प्रदान करता है। जैव रासायनिक पदानुक्रम का सम्मान किया जाता है। जितने भी जैविक गतिविधियां होती है उसको ये ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देता है। फसल की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है ताकि दवा की लागत कम हो जाए। अजैविक और जैविक कारकों के कारण होने वाले तनाव से फसल की रक्षा करता है और खेत में नमी का होना आवश्यक है। जितने भी रासायनिक आप कोई भी दवाई करते हैं, चाहे Insecticide हो, fungicide हो, उसका कोई भी जो दुष्परिणाम फसल में देखने को मिलता है उसको ये कम करता है और इसका बेनिफिट ये फसल को ज्यादा देता है। ये थी तमाम महत्वपूर्ण बातें। अगर हम बात करें सावधानियों की तो दोस्तों कोई भी बायोकेमिकल हो, सावधानी रखना बेहद आवश्यक है। बच्चों को इन सब बायोकेमिकल से दूर रखना है। अगर कोई भी लिक्विड फॉर्म में आप बायोकेमिकल करते हैं तो पहले उस बॉटल को अच्छे से हिला लें और उसके बाद में उसका घोल बनाना है। हाथ में दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगा के रखना है और कोई लिक्विड अगर आप बायोकेमिकल करते हैं तो बेहतर परिणाम के लिए नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही उपयोग करना है। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी छिड़काव नहीं करना है और जब भी आप इन पूरे उत्पादों का पूरा उपयोग कर लें तो जो खाली बॉटल, खाली थैली या खाली कट्टा कुछ भी बचता है उन सबको नष्ट करके वहीं जमीन में गाड़कर चले आए। अन्य किसी भी उपयोग में आपको उसको नहीं लेना है। ये थी तमाम सावधानियां Kala Kit बायोकेमिकल के बारे में आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Agricon कंपनी के ही ट्रायोकॉन बायोकेमिकल के बारे में। जी हां दोस्तों, विस्तार से इसके बारे में आपको जानकारी देंगे वीडियो के माध्यम से और तमाम महत्वपूर्ण बातें बताएंगे और इसकी अच्छाई बुराई डोज सारी चीजें बताएंगे। और अगर दोस्तों ये पूरा वीडियो, ये पूरी जानकारी अगर आपकी समझ को बढ़ाया हो, आपकी जानकारी को बढ़ाया हो, तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।